सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है Rashi Aap ki. आइए आज फिर से शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का और आपको बताएंगे क्या कहती है आपकी राशि। सबसे पहले मेष राशि। चंद्रमा इस सप्ताह की शुरुआत में गोचर कुंडली के रोजमर्रा के भाव में रहेगा और दसवें घर तक जाएगा। इन दिनों में दुश्मनों पर जीत मिल सकती है। समय आपके करियर के लिए खास हो सकता है। धन लाभ के योग बनेंगे। प्रॉपर्टी के मामले में भी दिन आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आप कोई भी काम पूरे आत्मविश्वास से निपटाने की कोशिश में रहेंगे। यात्रा के योग बन रहे हैं। सप्ताह के आखिरी दिनों में आपको सावधान रहना होगा। वृषभ राशि, ये सप्ताह उतार चढ़ाव भरा रहेगा। इन दिनों में धीरे धीरे सोचे हुए काम पूरे होने लगेंगे। बिजनेस में अचानक फायदा होने के योग बन रहे हैं। सेहत के मामले में भी समय अच्छा हो सकता है। कार्यक्षेत्र में प्रगति होगी। अपनी प्रगति से आपको संतोष भी मिलेगा। कई तरह के कंफ्यूजन्स खत्म होंगे। सप्ताह के आखिरी दिनों में आपको सावधान रहना चाहिए। इस सप्ताह कुछ काम रुक भी सकते हैं। थोड़ी परेशानियां भी आ सकती हैं। नौकरी में बदलाव के बारे में विचार करेंगे। मिथुन राशि, इस सप्ताह नौकरी और बिजनेस से जुड़ी यात्रा के योग बन रहे हैं। आने वाले दिनों के लिए बनाई गई योजनाओं से अचानक धन लाभ हो सकता है। इन दिनों में नई नौकरी तलाश कर सकते हैं। कई दिनों में आप जोखिम उठाने के मूड में भी रहेंगे। इस सप्ताह के बीच में दिनों में साझेदारी से अनबन होने के योग बन रहे हैं। आपको अपनी सेहत पर ध्यान देना चाहिए। इस सप्ताह सेहत को लेकर सावधान रहें। कर्क राशि, सप्ताह की शुरुआत में आप चंद्रमा के कारण परेशान हो सकते हैं। थोड़ी टेंशन भी आपको रहेगी। कामकाज धीमी गति से हो सकते हैं। इन दिनों में चंद्रमा गोचर कुंडली के चौथे से छठे भाव तक रहेगा। आपको संभल कर आगे बढ़ना चाहिए। मेहनत भी ज्यादा हो सकती है। करियर के बारे में कोई बड़ा फैसला करने का सही समय नहीं है। आप अपने मौजूदा काम पर ध्यान दें। आपकी प्रतिभा दूसरों को प्रेरित करती रहेगी। सेहत संबंधी परेशानी हो सकती है।
सिंह राशि, इस सप्ताह आपको संभल कर रहना होगा। मेहनत से सफलता मिलेगी। सप्ताह के कुछ दिन आपके लिए थोड़ी परेशानियों वाले हो सकते हैं। अपने मन की बात किसी से शेयर ना करें। पैसों के मामले में रिस्क ना लें। जोश या जल्दबाजी में पैसों से जुड़ा कोई फैसला ना लें। इन दिनों में आपको जो कहना हो नपे तुले शब्दों में कहें। महत्वपूर्ण लोगों के साथ मुलाकात और बातचीत होने के योग हैं। मान सम्मान भी बढ़ सकता है। काम पूरे होंगे आपके। कन्या राशि, वाणी से आपके सोचे हुए काम पूरे हो सकते हैं। संयम रखें। धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। कोई नया काम भी शुरू हो सकता है। आपके लिए मिला जुला समय रहेगा। आप सभी रिश्तों को लेकर धैर्य रहें। सप्ताह खत्म होते होते आपको थोड़ी राहत महसूस हो सकती है। इस सप्ताह परेशानी और चिंता तो रहेगी, लेकिन जल्दी उसका समाधान भी हो सकता है। आपको बीच की स्थिति से छुटकारा मिल सकता है। तुला राशि, सप्ताह की शुरुआत आपकी राशि से होगी। चंद्रमा जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा आपके दिन भी अच्छे होते जाएंगे। इनकम और सेविंग्स बढ़ सकती हैं। नौकरी और बिजनेस के कुछ मामले में आप लकी रहेंगे। इन दिनों में जमीन जायदाद के सौदों के फायदे होने के योग बन रहे हैं। लोग आपकी ईमानदारी की तारीफ कर सकते हैं। नए काम की योजनाएं बन सकती हैं। इन दिनों में आप लोगों को आकर्षित करेंगे। यात्राओं के योग बन रहे हैं। संतान से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। इंटरव्यू और प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलने के योग हैं। वृश्चिक राशि, चंद्रमा इन दिनों में गोचर कुंडली के खर्चे के घर से शुरू होकर धन भाव तक जाएगा। सप्ताह की शुरुआत में आपके खर्चे बढ़े हुए रहेंगे। पुरस्कार, सम्मान, प्रमोशन और प्रतियोगिता में भी जीत मिल सकती है। कोई अच्छी खबर इन दिनों में मिल सकती है। मन में उत्साह और उम्मीदें हो सकती हैं। आप बहुत चतुराई से बात करेंगे। इन दिनों में कोई आपको चैलेंज भी कर सकता है। कोई भी फैसला बहुत सोच समझकर और विचार कर कर ही ले। धनु राशि, इन दोनों की शुरुआत में गोचर कुंडली में चंद्रमा लाभ भाव से शुरू होकर धन भाव तक जाएगा। आप सेविंग करना चाहते हैं तो कुछ दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेंगे। भूमि, भवन, वाहन से फायदा हो सकता है। यात्राएं होंगी। धन लाभ के योग बन रहे हैं। किसी व्यक्ति विशेष से भी विवाद होने के योग बन रहे हैं। किसी पार्ट टाइम काम की जरूरत आपको महसूस हो सकती है। अपनी क्षमताओं पर भरोसा रखें। बिजनेस के लिए सप्ताह शुभ रहेगा।
मकर राशि। मकर राशि वाले लोगों के लिए ये सप्ताह सामान्य रहेगा। कार्यक्षेत्र के साथ साथ योजनाओं में भी महत्वपूर्ण बदलाव हो सकते हैं। बिना सोचे समझे कोई खरीदारी कर सकते हैं। इस सप्ताह आप लोगों की बातों में फंस सकते हैं, सावधान रहें। नौकरी में सफलता मिल सकती है। नई चुनौतियां आपको नई दिशाओं में आगे बढ़ा सकती है। इस सप्ताह के आखिरी दिनों में आपका पैसा अचानक कहीं अटक सकता है और खर्चा भी बढ़ सकता है। कुंभ राशि। इन दिनों में गोचर कुंडली का चंद्रमा किस्मत और कर्म भाव में रहेगा। ऑफिस, फील्ड और बिजनेस में भी कुछ रुकावटों का सामना करने के बाद आपको मेहनत से सफलता मिल सकती है। इस सप्ताह समस्याएं तो रहेंगी, लेकिन घबराने की बात नहीं है। आपको कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा। दौड़ भाग और टेंशन हो सकती है। इन दिनों में आप फालतू झंझटों में पड़ने से बचें। आपके लिए ये सप्ताह मिला जुला परिणाम देने वाला हो सकता है। अब बात करते हैं मीन राशि की। इस सप्ताह चंद्रमा गोचर कुंडली के आठवें घर से शुरू होकर दसवें भाव तक जाएगा। इन दिनों में आपके रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। ये सप्ताह अच्छा रहेगा। सोचे हुए कामों में सफलता मिल सकती है। रुका हुआ पैसा मिलने के भी योग हैं। मानसिक संतोष भी रहेगा। इन दिनों में चलता काम निपटने से आप में कॉन्फिडेंस आएगा। आपको मान सम्मान भी मिल सकता है। उससे आपके लिए नए रास्ते खुल जाएंगे। अपनी सेहत पर भी पूरा ध्यान दें। आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम में आप हमें दें इजाजत। हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।